प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के इस स्टूडियो में मैं डॉक्टर नीलेश कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम लोग पाठ 22 वृत्ति परिचय इसका अध्ययन करेंगे। वृत्तियों के संदर्भ में हम परिचय प्राप्त करेंगे कि वृत्तियाँ क्या हैं, किन-किन आचार्यों ने वृत्तियों के संदर्भ में क्या-क्या विचार दिए हैं, वृत्तियों के भेद और प्रभेदों के विषय में आचार्यों का क्या मंतव्य रहा है, क्या विचार रहा है, कौन से आचार्य किस वृत्ति को मानते हैं, कौन किस वृत्ति को नहीं मानते हैं, इन्हीं सभी विषयों का इस अध्याय में वर्णन करेंगे। वृत्ति काव्यशास्त्र का सबसे क्लिष्ट और सबसे महत्वपूर्ण विषय है। यह कठिन होने के साथ ही साथ काव्य तत्व का, काव्यशास्त्र का सबसे प्राणभूत तत्व माना जाता है। प्रस्तुत पाठ में हम इन्हीं सारे विषयों पर चर्चा और परिचर्चा करेंगे। सबसे पहले हम वृत्तियों का परिचय प्राप्त करते हैं कि वृत्ति कहते किसको हैं। संस्कृत साहित्य में वृत्ति शब्द का प्रयोग अनेक शास्त्रों में दिखलाई पड़ता है। सभी शास्त्रों में वृत्तियों के संबंध में चर्चा की गई है, दिखलाई पड़ता है, परंतु शास्त्र भेद से वृत्ति शब्द के अर्थ में भी भेद हो जाता है। अलग-अलग ग्रंथों में वृत्ति का, वृत्ति शब्द का प्रयोग अलग-अलग अर्थ में प्रयोग किया गया है। जैसे पदार्थाभिधानम वृत्ति ही, यह व्याकरण शास्त्र में प्रसिद्ध है। अब यहाँ पर वृत्ति का जो अर्थ है वह व्याकरण शास्त्र के अनुसार है कि जो दूसरे अर्थ को अभिधान करने के लिए, प्रतिष्ठित करने के लिए जिसका प्रयोग किया जाए वह वृत्ति है। साहित्य शास्त्र में पहले ही बताया गया कि अलग-अलग शास्त्रों में, अलग-अलग ग्रंथों में अलग-अलग उद्देश्यों की दृष्टि से इसके अर्थों को अलग-अलग रखा गया है, इसके अलग-अलग अर्थ पाए जाते हैं। साहित्य शास्त्र में अनुकूल अर्थ के लिए, अर्थात जिस अर्थ को हम चाहते हैं कि इससे इस अर्थ की उत्पत्ति हो, अनुकूल अर्थ के लिए शब्द का जो व्यापार होता है उसे हम वृत्ति कहते हैं। वृत्ति का लक्षण कहा गया है, शब्दों ही कारणम तत्कारणम प्रति व्यापारो ही वृत्ति ही। अर्थात संस्कृत साहित्य में वृत्ति एक पारिभाषिक शब्द है। पारिभाषिक शब्द जिसकी एक परिभाषा निर्धारित की गई, एक पारिभाषिक शब्द है कि शक्ति को ही वृत्ति कहा जाता है, शक्ति ही वृत्ति है। और जिस शक्ति से शक्ति से तात्पर्य है शब्द का सामर्थ्य, और जिस शक्ति से अर्थ का प्रतिपादन होता है, अर्थात जिस शब्द से जिस अर्थ का नियमतः प्रतिपादन होता है या जिस शक्ति से अर्थ का प्रतिपादन होता है उसे वृत्ति कहते हैं। और वृत्ति का मूल कारण क्या है? शब्दों ही कारणम, शब्द ही कारण है, और उस कारण के प्रति जो व्यापार होता है उसको ही वृत्ति कहते हैं। वृत्ति भेद, वृत्तियों के संदर्भ में बहुत से भेद हैं, बहुत से विद्वानों के अलग-अलग मत हैं, किंतु मुख्य रूप से वृत्तियों के तीन भेद प्राप्त होते हैं: अभिधावृत्ति, लक्षणावृत्ति और व्यंजनावृत्ति। कुछ विद्वान जो साहित्य शास्त्र के हैं, जो साहित्य में है, साहित्य में भी जो ध्वनिवादी आचार्य हैं, वे कुछ विद्वान तात्पर्य नामक चतुर्थ वृत्ति को मानते हैं। अर्थात मुख्य रूप से तो तीन है, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। किंतु साहित्य शास्त्र के जो विद्वान हैं, जो ध्वनिवादी आचार्य हैं, वे तात्पर्य नामक चतुर्थ वृत्ति को भी मानते हैं। अब पूर्व में ही बतलाया गया कि वृत्ति के संबंध में विभिन्न आचार्यों के क्या मत है, कि कौन-कौन से आचार्य किन-किन वृत्तियों को मानते हैं। सबसे पहले मुकुल भट्ट हैं, आचार्य मुकुल भट्ट। इन्होंने अपने ग्रंथ अभिधा वृत्ति मातृका में केवल अभिधा को ही एकमात्र वृत्ति माना है। उन्होंने लक्षणादि वृत्तियों को अभिधा के ही अंतर्गत स्वीकार कर लिया, अर्थात इन्होंने लक्षणा, व्यंजना आदि वृत्तियों को नहीं माना है, अपितु अभिधा के अंतर्गत ही उनको स्वीकार कर लिया है कि ये वृत्तियां अभिधा के अंतर्गत ही आती हैं। दूसरे आचार्य हैं महिम भट्ट। इन्होंने अपने ग्रंथ व्यक्ति विवेक में इन्होंने अभिधा को ही एकमात्र वृत्ति माना है या शक्ति माना है, अर्थात इन्होंने भी अभिधा के अतिरिक्त किसी अन्य वृत्ति को नहीं माना है, न लक्षणा को माना है, न व्यंजना को माना है। नागेश भट्ट ने परम लघु मंजूषा अपने ग्रंथ में अभिधा वृत्ति को न मान करके लक्षणा एवं व्यंजना वृत्ति को स्वीकार किया है। उन्होंने अपने ग्रंथ में लक्षणा एवं व्यंजना वृत्ति को स्वीकार किया है। अभिधा तो सब, सब लगभग सभी आचार्यों ने अभिधा को स्वीकार किया है, क्योंकि अभिधा के न होने पर, मूल शब्द के ही न होने पर लक्षणा और व्यंजना नहीं हो सकता है। इसलिए नागेश भट्ट ने अपने ग्रंथ परम लघु मंजूषा में लक्षणा एवं व्यंजना वृत्ति को इन्होंने स्वीकार किया है। नैयायिक और मीमांसक, ये दो विचारधारा के व्यक्ति व्यंजनावृत्ति को नहीं मानते हैं। नैयायिक व्यंजनावृत्ति को नहीं मानते हैं। जयंत भट्ट ने अपने ग्रंथ न्याय मंजरी में व्यंजनावृत्ति का खंडन किया है। मीमांसक मतानुयायी भी व्यंजनावृत्ति को स्वीकार नहीं करते हैं, अर्थात वे अभिधा को मानते हैं लेकिन व्यंजनावृत्ति को स्वीकार नहीं करते हैं। न्याय और मीमांसक, नैयायिक और मीमांसक, ये दोनों व्यंजनावृत्ति को स्वीकार नहीं करते हैं। किंतु वृत्तियों के संदर्भ में, संबंध में ध्वनिवादी एवं जो आलंकारिक पूर्व की क्लासों में जो अलंकार संप्रदाय को पढ़ाया गया, अलंकार अलंकारवादी आचार्यों को पढ़ाया गया, उनमें कई ऐसे आचार्य हैं जो व्यंजनावृत्ति को मानते हैं, जिसमें वैयाकरण है। व्यंजनावृत्ति या ध्वनि सिद्धांत जो है वह मूलतः व्याकरण से ही लिया गया है, तो इसलिए वैयाकरण व्यंजनावृत्ति को स्वीकार करते हैं। नागेश भट्ट ने अपने ग्रंथ परम लघु मंजुषा में भी लक्षणा एवं व्यंजनावृत्ति को स्वीकार किया है। आनंदवर्धन ने अपने ग्रंथ ध्वन्यालोक में वृत्तित्रय को स्वीकार किया है। वृत्तित्रय अर्थात अभिधा, लक्षणा और व्यंजना, इन तीनों को स्वीकार किया है। आचार्य अभिनव गुप्त ने ध्वन्यालोक लोचन नामक अपने ग्रंथ में वृत्तित्रय को स्वीकार किया है। अर्थात इन्होंने भी अपने ग्रंथ में ध्वन्यालोक लोचन, जो कि आनंदवर्धन के ध्वन्यालोक पर लिखी गई टीका है, इसमें भी अभिनव गुप्त ने वृत्तित्रय को स्वीकार किया है। अर्थात इन्होंने अभिधा, लक्षणा और व्यंजना को माना है। किंतु इनके अतिरिक्त अन्य आचार्य हैं जो इन तीन वृत्तियों के अतिरिक्त चतुर्थ वृत्ति को मानते हैं। आचार्य मम्मट, धनिक, विश्वनाथ ये वृत्तित्रय के अतिरिक्त तात्पर्यावृत्ति को भी स्वीकार करते हैं। नव्य नैयायिक, वैयाकरण, वेदांती तात्पर्याशक्ति को स्वीकार नहीं करते हैं। यहाँ यह बात ध्यान देने योग्य है कि जिस व्यंजनावृत्ति का मूल वैयाकरणों के द्वारा लिया गया है, वही वैयाकरण तात्पर्यावृत्ति को स्वीकार नहीं करते हैं। अब हम वृत्तियों के संदर्भ में पढ़ेंगे। ये जो हम अभिधा, लक्षणा और व्यंजना, ये जो शब्द शक्तियां हैं, ये हैं क्या, अभिधा है क्या, लक्षणा है क्या, व्यंजना है क्या, इस विषय में हम बात करेंगे। तो अभिधा, अभिधा शब्द धा धातु में अंग प्रत्यय करने पर अभिधा शब्द बनता है। अर्थात इसका अर्थ है कि जिस शब्द से जिस अर्थ का साक्षात बोध हो, वह संकेतित अर्थ के बोधक शक्ति को अभिधा शक्ति कहते हैं। साक्षात संकेतित अर्थ से तात्पर्य है कि जिस शब्द से जिस अर्थ का नियम से उत्पत्ति हो जाए। जैसे यदि हम कलम कहें तो कलम से, कलम शब्द से अगर हमें हमें सीधे कलम अर्थ का बोध होता है तो हम कलम को उठाते हैं। यदि हम कैमरा कहें तो कैमरा शब्द से साक्षात हमको समझ में आता है यह कैमरा है। तो जिस शब्द से जिस अर्थ का बोध हो जाए, पानी कहने से पानी शब्द कहने से उससे जिस अर्थ का, पानी अर्थ का बोध होता है, तो जिस शब्द से जिस अर्थ का साक्षात बोध हो और उस संकेतित अर्थ के बोधक शक्ति को और उस साक्षात अर्थ को बोध कराने वाली जो शक्ति होती है उसको ही अभिधा कहते हैं। आचार्य मम्मट ने अपने काव्य प्रकाश में अभिधा का लक्षण करते हुए कहा है, स मुख्यार्थस्तत्र मुख्यो व्यापारोस्य अभिधुच्यते। अर्थात जैसे शरीर के सारे अवयवों में मुख सबसे प्रधान है और सबसे पहले दिखाई देता है, वैसे ही वाच्य, लक्ष्य, व्यंग्य में वाच्यार्थ सबसे पहले उपस्थित होता है। मुख के समान होने से ही उसको मुख्यार्थ कहते हैं। अब यहाँ मुख्यार्थ से क्या तात्पर्य है? पूर्व में बताया कि जिस शब्द से जिस अर्थ का सीधे अर्थ निकलता हो, जिस शब्द से जिस अर्थ का साक्षात उपस्थिति होता हो, अगर हम किसी को कुछ व्यंग्य भी करते हैं तो हम किसी न किसी शब्द का प्रयोग करते हैं और व्यंग्य अर्थ मुख्य अर्थ से अलग होता है। तो जो मुख्य अर्थ है वही मुख्यार्थ कहलाता है, वही अभिधा होती है, वही शब्द का साक्षात संकेतित अर्थ होता है। इसीलिए कहा गया है कि जैसे शरीर में सबसे प्रधान क्या है, मुख है, और सबसे पहले वही दिखलाई देता है, वैसे ही अभिधा में सबसे पहले हमें शब्द दिखलाई देता है और शब्द में सबसे पहले जब हम शब्द का उच्चारण करते हैं तो सबसे पहले हमें उसके मुख्य अर्थ को ही दिखलाई देते हैं। तो उस वाच्य अर्थ या मुख्यार्थ का बोधन कराने वाला जो शब्द का व्यापार है उसको ही अभिधा कहते हैं। आचार्य विश्वनाथ के अनुसार अभिधा का लक्षण है तत्संकेतित अर्थस्य बोधनाथ अग्रिमा अभिधा। अर्थात शब्द के संकेतित अर्थ से, संकेतित अर्थ मतलब जिस शब्द से जिस अर्थ का साक्षात उपस्थिति हो। जल कहने से जल शब्द कहने से जल की उत्पत्ति, कलम शब्द कहने से कलम की उत्पत्ति, पुस्तक शब्द कहने से पुस्तक की उपस्थिति। तो जिस शब्द के शब्द के संकेतित अर्थ से जिस वृत्ति का बोध होता है, जिस शक्ति का बोध होता है, वह अभिधा वृत्ति है। वृत्ति को शक्ति भी कहते हैं क्योंकि उसके अंदर ही वह सामर्थ्य होता है। अब संकेत ग्रह के संदर्भ में बात करेंगे। पूर्व में बताया गया कि शब्द से साक्षात जो अर्थ की उत्पत्ति होती है वही संकेतित अर्थ होता है। यह संकेतित अर्थ है क्या? लोक व्यवहार में छोटे बालक को संकेत ग्रह के माध्यम से बोध होता है। संकेत ग्रह से मतलब व्यवहार के माध्यम से जिस शब्द को देखता है उस शब्द से उस अर्थ का ही बोध करता है। उदाहरण के रूप में एक पिता अपने दो पुत्रों में अपने बड़े पुत्र से कलम उठाने की आज्ञा दी।
फिर उसको कलम रखकर दवात उठाने की आज्ञा दी। उसके बड़े भाई ने उसी प्रकार से जब कार्य किया तो छोटे भाई उस व्यवहार में एक शब्द को हटाकर जो दूसरे शब्द का और एक अर्थ के स्थान पर जो दूसरे स्थान का प्रयोग करने पर जो संकेत ग्रह होता है, संकेत का ग्रहण होता है, उसे ही आवापोद्वाप कहते हैं। अर्थात उस छोटे बालक ने अपने बड़े भाई के कार्यों को देखा कि कैसे वह कलम को रख के दवात उठाता है, फिर दवात को रख करके कलम को उठाता है। इस संकेत ग्रह के माध्यम से उसको पता चला कि यह कलम है और यह इसको कलम कहते हैं और इसको दावात कहते हैं। अर्थात व्यवहार ही वह प्रमुख चीज है जिसके माध्यम से एक छोटे बालक को भी व्यवहार के माध्यम से संकेत ग्रह का बोध होता है। अब संकेत ग्रह केवल व्यवहार के माध्यम से ही नहीं होता है, अपितु अन्य भी कारण हैं जिनके माध्यम से, अन्य भी माध्यमों से संकेत ग्रहण होता है। इसके अतिरिक्त व्याकरण, उपमान, कोश, आप्तवाक्य, व्यवहार, वाक्यशेष, विवृति अर्थात व्याख्या और सिद्ध पद के सानिध्य से भी संकेत ग्रह ग्रहण होता है। अर्थात व्याकरण के माध्यम से भी संकेत ग्रहण होता है, उपमान के माध्यम से भी संकेत ग्रह होता है, अर्थात उसके माध्यम से भी मूल अर्थ को हम जान जाते हैं। किंतु इन सभी व्यवहारों में, इन सभी संकेत ग्रहों में सबसे मुख्य जो संकेत ग्रह है वह व्यवहार ही है। अब हम अभिधा वृत्ति को पढ़ चुके हैं कि अभिधा किसे कहते हैं कि जिस शब्द से जिस अर्थ का नियमतः साक्षात बोध हो और उस साक्षात बोध को ग्रहण कराने वाला जो संकेतित अर्थ है उसको ही अभिधा शक्ति कहते हैं। अब हम लक्षणा शक्ति के संबंध में चर्चा करेंगे। लक्षणावृत्ति आचार्य विश्वनाथ के अनुसार लक्षणा का लक्षण है मुख्यार्थ बाधे तद्युक्तो ययान्योर्थः प्रतीयते रूढ़ेः प्रयोजनाद्वासौ लक्षणा शक्तिरर्पिता। कि लक्षणा के लिए मुख्य किन किन चीजों की आवश्यकता है, तो जैसा कि इनके कारिका में ही लिखा हुआ है कि सबसे महत्वपूर्ण है लक्षणा की उत्पत्ति के लिए मुख्यार्थ बाधे, मुख्य अर्थ का बाध हो। तद्युक्तो, तीन महत्वपूर्ण चीजें हैं। पहला है मुख्यार्थ बाध, अर्थात लक्षणा की उत्पत्ति के लिए मुख्य अर्थ का बाध होना चाहिए। तद्युक्तो अर्थात उस मुख्य अर्थ के साथ उसका संबंध भी होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मुख्यार्थ का बाध हो गया तो उससे कोई मतलब ही नहीं हो, जो मुख्य अर्थ है उसके साथ उसका संबंध भी होना चाहिए।
और ययोन्यर्थ प्रतीयते, और जो अन्य अर्थ प्रतीत होता है वह रूढ़ी और प्रयोजन के अतिरिक्त, जो रूढ़ी और प्रयोजन से अन्यतर होते हैं, यह तीनों कारण लक्षणा के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। अर्थात लक्षणा की उत्पत्ति के लिए इन तीन कारणों की आवश्यकता होती है। पहला है मुख्यार्थवाद, दूसरा है लक्ष्यार्थ का मुख्यार्थ के साथ संबंध, और तीसरा है रूढ़ी या प्रयोजन में से अन्यतर। वह जो मुख्यार्थ का बाद होगा उसके लिए जो कारण होना चाहिए वह या तो रूढ़ी हो, प्रसिद्ध हो, या कोई उद्देश्य परक हो। आचार्य मम्मट ने अपने काव्य प्रकाश में लक्षणा का उल्लेख करते हुए कहा है कि मुख्यार्थ बाधे तद्योगे रूढ़ितो अथ प्रयोजनात् अन्यो अर्थो लक्ष्यते यत्सा लक्षणारोपिता क्रिया। अर्थात मुख्य अर्थ का बाध होने पर, मुख्यार्थ बाधे, मुख्य अर्थ का बाध होने पर, जैसे हम कहें गंगा प्रवाह, गंगा में घर है तो वहाँ पे मुख्य अर्थ का बाध होना चाहिए। गंगा में घर होना, आगे इस पे चर्चा करेंगे। गंगा में तो घर हो नहीं सकता है, तो सबसे पहले उसके मुख्य अर्थ का बाध होता है, तो मुख्यार्थ बाध है। लक्षणा का जो सबसे प्रमुख कारण है वो है मुख्यार्थ बाध। यदि मुख्य अर्थ का बाध नहीं होगा तो लक्षणा होगा ही नहीं। तो प्रथम सीढ़ी है मुख्यार्थ का बाध होने पर। दूसरा तदयोगे, उस मुख्य अर्थ के साथ संबंध होने पर। और तीसरा है रूढ़ी से अथवा प्रयोजन विशेष से जिस शब्द शक्ति के द्वारा अन्य अर्थ लक्षित होता है वह आरोपित व्यापार लक्षणा कहलाता है। आचार्य विश्वनाथ ने अपने साहित्य दर्पण ग्रंथ में लक्षणा के जो भेद किए हैं, उन्होंने लक्षणा के षोडश भेद प्रदर्शित किए हैं, अर्थात उन्होंने लक्षणा के सोलह भेद माने हैं। आचार्य मम्मट ने तो लक्षणा के छह भेद किए हैं, किंतु दर्पणकार आचार्य विश्वनाथ ने अपने ग्रंथ साहित्य दर्पण में लक्षणा के षोडश अर्थात सोलह भेद प्रदर्शित किए हैं। अब यह भेद कई चरणों में है, थोड़ा क्लिष्ट है, किंतु इसको यदि आप अच्छे से समझेंगे तो क्लिष्टता भी दूर होगी। यह लक्षणा मुख्यतः दो भागों में विभाजित है। पहला है उपादान लक्षणा और दूसरा है लक्षण लक्षणा। यही लक्षणा आगे उप विभागों में विभाजित होते होते रूढ़ी और प्रयोजन के भेद से इसके भी विभाजन होंगे, पुनः सारोपा और साध्यवसाना के भेद से इसके विभाजन होंगे। इसके अनंतर वह शुद्धा और गौरी के भेद से विभाजित होते होते यह सोलह भागों में विभाजित होंगे, जिसका वर्णन हम आगे की करेंगे।
अब आता है उपादान लक्षणा। उपादान लक्षणा किसको कहते हैं? तो कह रहे हैं स्वसिद्धये पराक्षेप परार्थम स्वसमर्पणम, कि जहां शब्द अपने अन्वय की सिद्धि के लिए, जहां शब्द अपने अन्वय की सिद्धि के लिए अन्य अर्थ का आक्षेप कर लेता है, अन्वय की सिद्धि से तात्पर्य है जहां शब्द अपने मुख्य अर्थ को छोड़ दे और उस मुख्य अर्थ के साथ बना भी रहे, अर्थात जल शब्द अपने मुख्य जल अर्थ को छोड़ के कोई अन्य अर्थ ले ले, लेकिन उस मुख्य अर्थ को न छोड़े, स्वयं भी बना रहे। तो करें जहां शब्द अपने अन्वय की सिद्धि के लिए अन्य अर्थ का आक्षेप कर लेता है और स्वयं भी बना रहता है, उसको उपादान लक्षणा कहते हैं। जहां शब्द स्वयं भी बना रहे, अर्थात मुख्य अन्य अर्थ का तो आक्षेप करे ही, अन्य अर्थ को तो ग्रहण करे ही, क्योंकि लक्षणा का जो प्रमुख है कि मुख्यार्थ बाध हो तो मुख्य अर्थ का बाध होने पर वह अन्य अर्थ का ग्रहण करे, और जब अन्य अर्थ का ग्रहण करते हैं तो उपादान की यह विशेषता है उपादान लक्षणा की कि वह अन्य अर्थ का आक्षेप तो करता ही है और स्वयं भी बना रहता है, इसलिए उसको उपादान लक्षणा कहते हैं। यह उपादान लक्षणा रूढ़ी और प्रयोजन के भेद से दो प्रकार के होते हैं। ये उपादान लक्षणा और लक्षण लक्षणा दोनों पहले रूढ़ी और प्रयोजन के भेद से दो दो प्रकार के होते हैं। तो उपादान लक्षणा रूढ़ी उपादान लक्षणा का जो उदाहरण है वह है श्वेतो धावती। अब श्वेतो धावती, श्वेत दौड़ रहा है, सफेद दौड़ रहा है, यह इस रूढ़ी उपादान लक्षणा का उदाहरण है श्वेतो धावती। अब श्वेत क्या, कौन सफेद दौड़ रहा है, यह यह मुख्य अर्थ नहीं हो पा रहा है। जो श्वेत शब्द है इसके मुख्य अर्थ से तो इसके अर्थ की उत्पत्ति नहीं हो रही है। दौड़ने के लिए तो कोई चाहिए, तो कौन दौड़ रहा है? तो यहाँ पर श्वेत शब्द अपने मुख्य अर्थ का त्याग करता है और उस मुख्य अर्थ का त्याग करके जो अन्य अर्थ को लेता है वह अन्य अर्थ होता है घोड़ा, अश्व। कौन दौड़ता है? अश्व दौड़ता है। और वह अश्व कैसा है, वह घोड़ा कैसा है? वह घोड़ा श्वेत है, सफेद है। तो यहाँ श्वेतः जो श्वेतो शब्द है वह घोड़े के रूपी अन्य अर्थ की सिद्धि के लिए अपने अर्थ का त्याग कर देता है, लेकिन स्वयं भी बना रहता है। तो यहाँ रूढ़ी का अर्थ होता है प्रसिद्ध, तो यहाँ जो प्रसिद्ध अर्थ होगा धावन क्रिया में कौन तेज है? तो घोड़ा है। तो घोड़ा कैसा है? श्वेत है। यहाँ उसका मुख्य अर्थ भी बदल गया, लेकिन वह स्वयं भी उसके साथ बना रहा। तो श्वेतो धावती में श्वेत घोड़ा दौड़ रहा है, यह इसका अर्थ हुआ, अन्यार्थ हुआ, लक्ष्य अर्थ हुआ। अब प्रयोजन, प्रयोजन का अर्थ होता है उद्देश्य। प्रयोजन उपादान लक्षणा।
प्रारंभ में ही बताए गए हैं कि लक्षणा के जो दो भेद हैं, उपादान लक्षणा और लक्षण लक्षणा, ये दोनों रूढ़ी और प्रयोजन के भेद से दो दो भेद हैं। तो प्रयोजन उपादान का उदाहरण है कुंताह प्रविशंति। अब कुंताह, कुंत का अर्थ होता है भाला। युद्ध में जो भाला प्रयुक्त होता है उसको कहते हैं कुंताह प्रविशंति। तो कुंत वो तो निर्जीव है, भाला तो निर्जीव है, भाला कैसे प्रवेश कर सकता है? गमन जाने का काम, प्रवेश करने का काम कैसे वो कर सकता है? तो यहाँ पे कुंत शब्द अपने मूल अर्थ का त्याग करके उसके स्थान पे कुंताधारी पुरुष का रूपी अन्य अर्थ का आक्षेप कर लेता है और स्वयं भी बना रहता है, जिससे इसका अर्थ हो जाता है कि कुंताधारी अर्थात भाला धारण किया हुआ पुरुष प्रवेश कर रहा है। जैसे बहुत सी सेना आ रही है, हाँ, शस्त्र आ रहे हैं, शस्त्रों को लेके आ रहे हैं, तो हम कहें शस्त्र प्रविशंति, शस्त्राह प्रविशंति, कि शस्त्र हथियार प्रवेश कर रहे हैं। हथियार स्वयं तो प्रवेश नहीं कर रहे हैं, उनके प्रवेश करने के लिए किसी व्यक्ति का आक्षेप होगा। तो यहाँ पे कुंताह जो शब्द है यह अपने मुख्य अर्थ का त्याग करके अपने सामीप्य संबंध से यह कुंताधारी पुरुष अर्थ का आक्षेप कर लेता है। तो यह प्रयोजनवती प्रयोजन उपादान लक्षणा का एग्जाम उदाहरण हुआ कि कुंताधारी पुरुष प्रवेश कर रहे हैं। अब आते हैं लक्षण लक्षणा। ये उपादान लक्षणा के रूढ़ी और प्रयोजन के भेद से भेद हो गए। पुनः लक्षण लक्षणा, तो लक्षण लक्षणा का जो व्याख्या है, उपादान लक्षणा में तो अन्य अर्थ की सिद्धि के लिए अन्य आक्षेप कर लेता है, अन्य अर्थ का तो आक्षेप कर लेता है और स्वयं भी बना रहता है। किंतु लक्षण लक्षणा में जहां वाक्य में का कोई शब्द वाक्य में प्रयुक्त दूसरे शब्द के अन्वय की सिद्धि के लिए अपने अर्थ का परित्याग कर अन्य अर्थ का बोध करा देता है, वहां लक्षण लक्षणा होती है। अर्थात लक्षण लक्षणा में प्रयुक्त शब्द वाक्य में प्रयुक्त दूसरे शब्द के अन्वय की सिद्धि के लिए, दूसरे शब्द को जो इच्छित अर्थ चाहिए उस अर्थ की सिद्धि के लिए वह शब्द अपने मुख्य अर्थ का त्याग कर देता है। जैसे गंगायाम घोषः, इसका एग्जाम्पल होगा, उस पर आगे चर्चा करेंगे। यहाँ गंगा शब्द अपने प्रवाह रूप मुख्य अर्थ का त्याग कर देता है और अन्य अर्थ का बोध कराता है, स्वयं वहाँ रहता ही नहीं है, अन्य अर्थ का बोध कराता है, वहाँ लक्षण लक्षणा होती है।
इसकी जो परिभाषा है उसको देख लेते हैं कि जहां वाक्य में का कोई शब्द वाक्य में प्रयुक्त दूसरे शब्द के अन्वय की सिद्धि के लिए अपने अर्थ का परित्याग कर अन्य अर्थ का बोध कराता है, वहां लक्षण लक्षणा होती है। यह लक्षण लक्षणा भी रूढ़ी और प्रयोजन के भेद से दो भेद का होता है, दो प्रकार का होता है। रूढ़ी लक्षण लक्षणा का उदाहरण है कलिंग साहसिक। रूढ़ी का अर्थ पूर्व में बतलाया गया, रूढ़ी का अर्थ प्रसिद्ध होता है, जो प्रसिद्ध उदाहरण हो तो कलिंग साहसिक। अब कलिंग तो एक देश का, राज्य का नाम है, राज्य कैसे साहसी हो गया? तो यहाँ कलिंग शब्द अपने मुख्य अर्थ का त्याग करके साहस शब्द की सिद्धि के लिए यह अपने मुख्य अर्थ का त्याग करके कलिंग दे राज्य में रहने वाले पुरुष अर्थ का आक्षेप कर लेता है, जिससे इसका अर्थ होता है कलिंग साहसिक अर्थात कलिंग राज्य में रहने वाले जो पुरुष है, वहाँ के जो व्यक्ति है वह कैसे होते हैं? साहसिक होते हैं। तो यहाँ कलिंग शब्द अपने मुख्य अर्थ का पूर्ण रूप से त्याग कर देता है और साहस की सिद्धि के लिए यहाँ पुरुष रूप व्यक्ति का, पुरुष रूप अन्य अर्थ का आक्षेप कर लेता है। यह रूढ़ी लक्षण लक्षणा का उदाहरण हुआ, जिसका जो लक्ष्य अर्थ है उसका अर्थ हुआ कलिंग राज्य के पुरुष साहसी होते हैं। इसी प्रकार प्रयोजन लक्षण लक्षणा का उदाहरण देखते हैं। लक्षणा का यह सबसे प्रमुख उदाहरण माना जाता है। प्रयोजन अर्थात जिस प्रयोज्य अर्थ के लिए लक्षणा है, लक्षणा का जो उद्देश्य है, मुख्य अर्थ जानना लक्षणा का उद्देश्य नहीं है। लक्षणा का उद्देश्य है जो व्यंग्य अर्थ निकलता है, जो प्रयोजित अर्थ निकलता है, जो मुख्य अर्थ से एकदम अलग अर्थ होता है, वही लक्षणा होती है। तो लक्षण लक्षणा प्रयोजनवती लक्षण लक्षणा का उदाहरण है गंगायाम घोषः। अब गंगा नदी में उन, उसके जल में प्रवाह है, गंगा का जल प्रवाहित होता रहता है, उसमें घोष, घोष का से तात्पर्य है घर, उसमें घर तो बन नहीं सकता है, कोई झोपड़ी बन नहीं सकती है, जल में कहाँ झोपड़ी बनेगी। इसलिए यह मुख्य अर्थ गंगा शब्द से मुख्य अर्थ जो प्रवाह रूप अर्थ है, इसका बाध होता है। यह गंगा शब्द अपने प्रवाह रूपी मुख्य अर्थ का बोध बाध करके घोष शब्द के अर्थ की सिद्धि के लिए यहाँ गंगा शब्द अपने प्रवाह रूप अर्थ का त्याग करके सामीप्य संबंध से तट रूप अर्थ का आक्षेप कर लेता है। अर्थात गंगा शब्द अपने मुख्य अर्थ गंगा प्रवाह को छोड़ करके गंगा के तट पर घोष है, इस प्रकार के अर्थ को ग्रहण करता है, जिससे यह प्रतीत होता है कि गंगा में घोष नहीं है, गृह नहीं है, आभीर नहीं है, अपितु गंगा के किनारे अर्थात उसके तट रूप जो प्रयोजन अर्थ है वो क्या है? गंगा के तट पर प्रयोजन रूप जो अर्थ है वह है गंगा शब्द का कि गंगा के तट पर घोष है। तट पर गंगा के किनारे घर हो सकता है, गंगा में नहीं हो सकता है। यही इस प्रयोजनवती लक्षण लक्षणा का उदाहरण है गंगायाम घोष। इसके लिए एक सुंदर उदाहरण प्राप्त होता है कि उपकृतम बहुतत्र किमुच्यते सुजनता प्रथिता भवता परम विदधीदृशमेव सदा सखे सुखित मासस्व ततः शरदाम शतम। व्यंग्य प्रधान जो अर्थ है इस श्लोक का, इसके अर्थ में न जाकर के जो मुख्य इसमें शब्द है उपकृतम, इसका जो मूल भावार्थ है वो बतलाने का प्रयास करेंगे कि कोई मित्र है, वह अपने मित्र को किसी कार्य के लिए भेजता है कि जाओ मेरा यह कार्य करके आओ, लेकिन उसका वह मित्र जाता है और उसके साथ धोखा देता है और उसके उस कार्य को नहीं करता है, और इस बात की यह बात उसके मित्र को पता चल जाता है कि यह मेरा कार्य नहीं किया है, लेकिन वह उससे किस व्यंग्य अर्थ में कहता है कि तुमने मेरा बहुत अच्छा कार्य किया है, तुमने मेरा बहुत उपकृतम, तुमने मेरा बहुत उपकार किया है, आप जैसा भाई बंधु मिलना मुश्किल है, इसलिए मैं यह चाहता हूं कि तुम हमेशा सौ वर्षों तक जियो। लेकिन यह वह व्यक्ति जान रहा है कि इसने मेरा अपकार किया है, इसने मेरा अहित किया है, फिर भी वह उसके लिए क्या शब्द प्रयोग कर रहा है? उपकृतम, कि तुमने मेरा बड़ा उपकार किया है। अब यहाँ उपकार तो हुआ ही नहीं है, उसने तो उसको धोखा दिया था, तो यहाँ उपकार शब्द जो है उसने प्रयोग किया, वह उसने व्यंग्य अर्थ में प्रयोग किया। तो इस श्लोक में उपकृत शब्द जो है वह अपने मुख्य अर्थ उपकार का परित्याग करके विपरीत अर्थ अपकृत अर्थ का बोध कराता है। यह लक्षण लक्षणा से स्पष्ट है। पुनः इस सारोपा और साध्यवसाना के भेद से इसके लक्षणा के अधोलिखित भेद निम्नलिखित है। रूढ़ी उपादान लक्षणा सारोपा, इसका उदाहरण है अश्वः श्वेतो धावति, अर्थात रूढ़ी से प्रसिद्ध अर्थ है। यहाँ अश्व जो है वो कैसा है? श्वेत है, सफेद घोड़ा दौड़ रहा है। प्रयोजन उपादान लक्षणा सारोपा का जो उदाहरण है कि एते कुंताः प्रविशन्ति। रूढ़ी लक्षण लक्षणा सारोपा का जो उदाहरण है कलिंगः पुरुषो युद्धते। पूर्व में बताया गया है कि कैसे कहाँ के पुरुष, तो कलिंग देश के राज्य के पुरुष युद्ध करते हैं। इसी प्रकार प्रयोजन लक्षण लक्षणा सारोपा का उदाहरण है आयुर्घृतम, घी जो है वह आयु का कारण है, अर्थात जो घी को प्रयोग करता है उसकी आयु बढ़ती है। यह आरोप सहित सारोपा प्रयोजनवती लक्षण लक्षणा सारोपा का उदाहरण। पुनः ऊपर के जो ये उदाहरण बताए गए, ये सारे उदाहरण उपरोक्त जो आठ उदाहरण बताए गए वे शुद्धा के उदाहरण हैं। शुद्धा उपादान लक्षण लक्षणा प्रयोजनवती लक्षण लक्षणा के उदाहरण हैं। अब ये जो उदाहरण दिख रहे हैं ये गौड़ी के उदाहरण हैं। तो रूढ़ी उपादान लक्षण लक्षणा सारोपा गौड़ी का उदाहरण है, एतानि तैलानि हेमंते सुखानि। प्रयोजन उपादान लक्षणा सारोपा गौड़ी का उदाहरण है, एते राजकुमारा गच्छन्ति। रूढ़ी उपादान लक्षणा साध्यवसाना गौड़ी का उदाहरण है, तैलानि हेमंते सुखानि। प्रयोजन उपादान लक्षणा साध्यवसाना गौड़ी का उदाहरण है, राजकुमारा गच्छन्ति। रूढ़ी लक्षण लक्षणा सारोपा गौड़ी का उदाहरण है, राजा गौरेंद्रम कंटकम शोधयति। प्रयोजन लक्षण लक्षणा सारोपा गौड़ी का उदाहरण है, गौरवाहिकः। रूढ़ी लक्षण लक्षणा साध्यवसाना गौड़ी का उदाहरण राजा कंटकम शोधयति। और प्रयोजन लक्षण लक्षणा साध्यवसाना गौड़ी इसका उदाहरण है गौर जलपति। उपरोक्त विवेचन के अनुसार यह लक्षणा के सोलह अर्थात सोलह भेदों का वर्णन किया गया है, जिसमें ऊपर के पूर्वोक्त उपादान लक्षणा के आठ और लक्षण लक्षणा के आठ भेदों को मिलाकर के कुल सोलह भेदों का वर्णन किया गया है। आचार्य विश्वनाथ ने जिन सोलह लक्षणा के भेदों का वर्णन किया है, उन सोलह भेदों के उदाहरण लक्षण सहित उदाहरण प्रस्तुत किया गया। धन्यवाद।